नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, lakshmi poojan है। आइए lakshmi poojan की विधि जानते हैं। हम हम दिवाली के दौरान लक्ष्मी पूजा विधि को विस्तृत रूप से आप सभी के लिए लेकर के आए हैं, क्योंकि आप सोचते होंगे कि किस ढंग से लक्ष्मी जी की पूजा की जाए कि हम पर खुश रहें वो। दिवाली पूजा के दिन लोगों को महालक्ष्मी की नवीन प्रतिमा खरीदनी चाहिए। इस पूजा विधि में लक्ष्मी जी की पूजा करने के लिए 16 चरण शामिल हैं, जिसे षोडशोपचार कहा जाता है, यानी कि षोडशोपचार पूजा के नाम से भी इसे जाना जाता है। पहला है ध्यान। भगवती लक्ष्मी का ध्यान पहले से अपने सम्मुख प्रतिष्ठित श्री लक्ष्मी की नवीन प्रतिमा में करना चाहिए आपको। जब आप ध्यान लगा रहे हों तो या सा पद्मासनस्था विपुल कटी तटी पद्यपत्रायताक्षी गंभीरार्तव नाभि स्तन भर नमिता शुभ्र वस्त्रोत्तरिया या लक्ष्मी दिव्य रूपेणी गण खचितैः स्वापिता हेमकुंभैः सा नित्यं पद्य हस्ता मम वस्तु गृहे सर्वमांगल्य युक्ता। इस मंत्र का अर्थ है भगवती लक्ष्मी कमल के आसन पर विराजमान हैं, कमल की पंखुड़ियों के समान सुंदर बड़े-बड़े जिनके नेत्र हैं, जिनकी विस्तृत कमर और गहरे आवर्त वाली नाभि है, जो पयोधरों के भार से झुकी हुई हैं और सुंदर वस्त्र के उत्तरीय से सुशोभित हैं, जो मणि जटित दिव्य स्वर्ण कलशों के द्वारा स्नान किए हुए हैं। वे कमल हस्ता सदा सभी मंगलों के सहित मेरे घर में निवास करें। इसके बाद नंबर आता है आह्वान का। जी हाँ, आवाहन करना होता है आपको। श्री भगवती लक्ष्मी का ध्यान करने के बाद आगे हम आपको बता रहे हैं, इन मंत्रों को पढ़ते हुए श्री लक्ष्मी की प्रतिमा के सम्मुख आह्वान मुद्रा दिखाकर उनका आवाहन करें। आगच्छ देव देवेशी तेजोमयी महालक्ष्मी क्रियमाणां मया पूजां गृहाण सूर वंदिते श्री लक्ष्मी देवी आवाहयामि। इस मंत्र का अर्थ है, हे देवताओं की ईश्वरी तेजमयी, हे महादेवी लक्ष्मी देववंदिते, आइए मेरे द्वारा की जाने वाली पूजा को स्वीकार कीजिए। मैं भगवती श्री लक्ष्मी का आवाहन करता हूँ। पुष्पांजलि इसके बाद करना चाहिए। पुष्पांजलि आसन। जी हाँ, आवाहन करने के बाद आपको अगला मंत्र जो हम बता रहे हैं, इसको पढ़ते हुए उन्हें आसन के लिए 5 पुष्प अंजलि में लेकर के अपने सामने छोड़ने होंगे। जी हाँ, नाना रत्न समायुक्तं कार्तस्वर विभूषितम आसनं देव देवेश प्रियर्थ प्रति गृहांताम श्री लक्ष्मी देव्ये आसनार्थे पंचपुष्पाणि समर्पयामि। इस मंत्र के साथ आप समर्पित करके फूल को माँ का आह्वान कीजिए कि वो अपना आसन ग्रहण करें। इस मंत्र का अर्थ है, हे देवताओं की ईश्वरी, विविध प्रकार के रत्नों से युक्त स्वर्ण सज्जित आसन को प्रसन्नता हेतु ग्रहण करें। भगवती श्री लक्ष्मी के आसन के लिए मैं पांच पुष्प अर्पित करता हूँ। इसके बाद माँ का स्वागत करना चाहिए। जी हाँ, पुष्पांजलि रूप आसन प्रदान करने के बाद आप अगला मंत्र जो हम बता रहे हैं इसको पढ़ते हुए हाथ जोड़कर श्री लक्ष्मी जी का स्वागत करें। मंत्र है श्री लक्ष्मी देवी स्वागतम। इस मंत्र का अर्थ है, हे देवी लक्ष्मी, आपका हम स्वागत करते हैं। इसके बाद पद्य करना चाहिए आपको। स्वागत कर आप अगला मंत्र जो हम आपको बता रहे हैं इसका उच्चारण करते हुए चरण धोने हेतु समर्पित करना है आपको, यानी कि आपको पाद्य प्रक्षालन करना है। पाद्यं गृहाण देवेशी सर्वक्षेम समर्थे भोः भक्त्या समर्पितं देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते श्री लक्ष्मी देव्यै पाद्यं नमः। इस मंत्र का अर्थ है सब प्रकार के कल्याण करने में समर्थ हे देवेश्वरी, पैर धोने का जल भक्तिपूर्वक समर्पित करते हैं हम आपको, स्वीकार करें आप। हे महादेवी लक्ष्मी, आपको नमस्कार है। भगवती लक्ष्मी को पैर धोने के लिए यह जल है, उन्हें नमस्कार करें और उनका पैर प्रक्षालित करें, यानी कि धोएं। इसके बाद आपको अर्घ्य देना चाहिए। पाद्य समर्पण करने के बाद माता को अर्घ्य देना चाहिए। सिर के अभिषेक हेतु जल समर्पित करना चाहिए। आइए मंत्र जानते हैं। नमस्ते देव देवेशी, नमस्ते कमलधारिणी, नमस्ते श्री महालक्ष्मी धनदा देवी अर्घ्य गृहाण गंध पुष्पाक्षतैर्युक्तं फलद्रव्य समन्वितं गृहाण तोय मर्ध्यर्थ परमेश्वरी वत्सले श्री लक्ष्मी देवे अर्घ्यं स्वाहा। इस मंत्र का अर्थ है, हे श्री लक्ष्मी, आपको नमस्कार है। हे कमल को धारण करने वाली देव देवेश्वरी, आपको बारंबार नमस्कार है। हे धनदा देवी लक्ष्मी, आपको नमस्कार। सिर के अभिषेक के लिए यह जल यानी कि अर्घ्य हमारा स्वीकार करें। हे कृपामयी परमेश्वरी, चंदन पुष्प अक्षत से युक्त फल और द्रव्य के सहित यह जल सिर के अभिषेक के लिए स्वीकार करें। भगवती लक्ष्मी के लिए अर्घ्य हम समर्पित कर रहे हैं, अर्घ्य को समर्पित करें उनके सम्मुख। इसके बाद आपको स्नान कराना होता है। अर्घ्य के बाद अगला मंत्र जो हम आपको बता रहे हैं, इसका उच्चारण करते हुए लक्ष्मी जी को जल से स्नान कराएं। गंगा सरस्वती रेवा पयोष्णी नर्मदा जलैः स्नापितासि मया देवी तथा शांति कुरुष्वा मे। आदित्यवर्णे तपसोऽधिजातो वनस्पतिस्तौ वृक्षोऽथ बिल्वः तस्य फलानि तपसा नुदन्तु मायांतरायाश्च बाह्या अलक्ष्मीः। श्री लक्ष्मी देव्यै जल स्नानं समर्पयामि। इस मंत्र का उच्चारण करते हुए माँ को स्नान कराएं। इसके बाद आपको करना होता है पंचामृत स्नान कराना होता है माँ को। जी हाँ, अगला मंत्र हम आपको बता रहे हैं, श्री लक्ष्मी जी को पंचामृत से स्नान कराएं। इस मंत्र का उच्चारण करते हुए दधि मधु घृतैश्च पयश्च शर्करायुक्तं पंचामृतं समानितं स्नानार्थं प्रतिगृहान्ताम्। ओम पश्चंधः सरस्वतीमपयन्ति स्रोतसः सरस्वती तु पश्चाधासो देशे भवत सरित लक्ष्मी श्री लक्ष्मी देव्यै पश्चामृत स्नानं समर्पयामि। इस मंत्र के साथ आप माँ लक्ष्मी को स्नान कराएं। इसके बाद गंध स्नान कराएं। जी हाँ, अगला मंत्र हम आपको बता रहे हैं, इसको मिश्रित जल से स्नान कराना होता है आपको। ओम मलाचल संभूतम चंदनागरु संभवम चंदनम देवदेवेशी स्नानार्थ प्रतिगृहांताम श्री लक्ष्मी देव्यै गंध स्नानम समर्पयामि। इस मंत्र के साथ गंध स्नान कराएं, माँ को चंदन समर्पित करें। इसके बाद शुद्ध स्नान कराना होता है। इसके लिए मंत्र है मंदाकिन्यास्तु यद्वारी सर्वपापहरं शुभम तदिन्दं कल्पितं तुभ्यं स्नानार्थं प्रतिगृहान्तां श्रीलक्ष्मी देव्यै शुद्धोदक स्नानं समर्पयामि। इसके बाद माँ को वस्त्र समर्पित करें। जी हाँ, मंत्र पढ़ते हुए माँ को वस्त्र समर्पित करें। दिव्यांबरम नूतनं हिं क्षौमं त्वति मनोहरं दीयमानं मया देवी गृहाण जगदम्बिके उपैतु मा देव सखः। कीर्तिश्च मणिना सह प्रादुर्भूतो सुराष्ट्रेऽस्मिन् कीर्तिमृद्धि ददातु मे। श्री लक्ष्मी देव्यै वस्त्रं समर्पयामि। इस मंत्र के उच्चारण के साथ माँ को वस्त्र चढ़ाएं। इसके बाद मधुपर्क करें। जी हाँ, शहद का मिश्रण आप माँ को अर्पित करें। मंत्र है ओम कापिलं दधि कुंदेन्दुधवलं मधुसंयुक्तं स्वर्णपात्रस्थितं देवी मधुपर्कं गृहाण भोः।
श्री लक्ष्मी दिव्य मधुपर्कम समर्पयामि। इस मंत्र के साथ मधुपर्क करें माँ को। इसके बाद आभूषण चढ़ाएं माँ पर। इसके लिए मंत्र है, ये जरूरी नहीं है कि हर किसी को मंत्र आता हो, तो जब आपको मंत्र का उच्चारण ना आता हो तो आप चला सकते हैं। उस वक्त मंत्र के जो श्लोक हैं उनको चला दें। इसके बाद माँ को समर्पित करते जाएं। आभूषण अब करना है माँ का। रत्न कंकण वैदूर्य मुक्ताहार युक्तानि च सुप्रसन्नेन मनसा दत्तानि स्वीकुरुष्व मे। क्षुप्तिपपासामलां ज्येष्ठां लक्ष्मी नाशयाम्यहम् अभूतिं समृद्धिं च सर्वानिर्णुद मे ग्रहात् श्री लक्ष्मी देव्ये आभूषणानि समर्पयामि। इसके बाद रक्त चंदन चढ़ाएं। आभूषण के बाद आप अगला मंत्र पढ़ते हुए लक्ष्मी जी को लाल चंदन चढ़ाएं। जी हाँ, ओम रक्त चंदन सम्मिश्रं पारिजात समुद्भवं मया दत्तं गृहाणांशु चंदनं गंध संयुक्तं श्री लक्ष्मी दैव्य रक्त चंदनं समर्पयामि। इसके बाद माँ को सिंदूर अर्पित करें। इसके लिए मंत्र है ओम सिंदूरम रक्तवर्णश्च सिंदूर तिलक प्रिये भक्त्या दत्तं मया दवि सिंदूरम प्रतिगृहान्ताम लक्ष्मी दिव्ये सिंदूरम समर्पयामि। इसके बाद माँ को कुमकुम चढ़ाएं। कुमकुम चढ़ाने के लिए आपको मंत्र उच्चारण करना है ओम कुमकुमं कामदं दिव्यं कुंकुमं कामरूपिणम अखंड काम सौभाग्यम कुंकुमं प्रतिगृहन्ताम श्री लक्ष्मी देव्ये कुंकुमं समर्पयामि। इसके बाद अबीर और गुलाल चढ़ाएं माँ को। अबीरश्च गुलालं च चोवा चंद्रनमेव च श्रृंगारार्थं मया दत्तं गृहाण परमेश्वरी श्री लक्ष्मी देव्ये अबीर गुलालं समर्पयामि। इसके बाद माँ को सुगंधित द्रव्य चढ़ाएं। इसके लिए मंत्र है ओम तैलानि च सुगंधिनी द्रव्याणि विविधानि च मया तदानि लेपार्थ गृहाण परमेश्वरी श्री लक्ष्मी देव्ये सुगंधित तेलं समर्पयामि। इस मंत्र के उच्चारण के साथ आप माँ को सुगंधित द्रव्य अर्पित करें। इसके बाद अक्षत चढ़ाएं माँ पर। अक्षताश्च सूरश्रेष्ठ कुंकुमाक्ताः सुशोभिताः मया निवेदिता भक्त्या पूजार्थ प्रतिगृहन्तां श्रीलक्ष्मी देव्ये अक्षतान समर्पयामि। इसके बाद गंध समर्पण यानी कि चंदन समर्पित करें माँ को। आइए इसका मंत्र जानते हैं। श्रीखंड चंदनं दिव्यं गंधाढ्यं सुमनोहरं विलेपनं महालक्ष्मी चंदनं प्रतिगृहतां श्री लक्ष्मी दिव्य चंदनं समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है, हे माँ लक्ष्मी, मनोहर और सुगंधित चंदन शरीर में लगाने हेतु ग्रहण करें। भगवती श्री लक्ष्मी के लिए चंदन मैं समर्पित करता हूँ। इसके बाद पुष्प समर्पित करें माँ को। मंत्र है, यथा प्राप्त ऋतु पुष्प बिल्व तुलसी दलैश्च पूजयामि महालक्ष्मी प्रसीद में सुरेश्वरी लक्ष्मी दिव्य पुष्पम समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है, हे माँ देवी, ऋतु के अनुसार यानी कि जो मौसम चल रहा है उसके अनुसार मुझे जो फल मिला है बिल्व तथा तुलसी दलों से मैं आपकी पूजा करता हूँ। हे देवेश्वरी, मुझ पर आप प्रसन्न हो। भगवती लक्ष्मी के लिए मैं पुष्प समर्पित करता हूँ। इसके बाद अंग पूजन करें। मंत्र हम आपको बता रहे हैं, भगवती लक्ष्मी के अंग देवताओं का पूजन करना चाहिए। बाएं हाथ में चावल, पुष्प एवं चंदन लेकर प्रत्येक मंत्र का उच्चारण करते हुए दाहिने हाथ से श्री लक्ष्मी की मूर्ति के पास इसे छोड़ते जाना चाहिए। ओम चपलाय नमः पादौ पूजयामि। पैर पूजना है आपको। मैं एक बार पूरा मंत्र पढ़ देता हूं आप सभी के लिए, ताकि आप इसको चला करके भी इस वक्त आप चढ़ा सकते हैं माँ पर, यानी कि माँ के अंगों की पूजन कर सकते हैं। जो हमने बताया कि पुष्प हाथ में ले लीजिए, चंदन ले लीजिए और इस मंत्र का उच्चारण करते हुए उन पे चढ़ाते जाइए। ओम चपलाय नमः पादौ पूजयामि, ओम चंचलाय नमः जनुनी पूजयामि, ओम चंचलाय नमः जानुनी पूजयामि, ओम कमलाय नमः कटी पूजयामि, ओम कात्यायनय नमः नाभिं पूजयामि, ओम जगन्मात्रे नमः जठरं पूजयामि, ओम विश्ववल्लभाय नमः वक्षस्थलं पूजयामि, ओम कमलवासिन्ये नमः हस्तौ पूजयामि, ओम कमलपत्राय नमः नेत्रनेत्रं पूजयामि, ओम श्रिये नमः शिरः पूजयामि। इन मंत्रों के उच्चारण के साथ माँ के अंगों का पूजन करें। उन पर चावल यानी कि अक्षत, पुष्प और चंदन चढ़ाते जाएं। इसके बाद अष्ट सिद्धि पूजा करें। सभी अंग देवताओं की पूजा करने के बाद पुनः बाएं हाथ में चंदन, पुष्प एवं चावल लेकर दाएं हाथ से भगवती लक्ष्मी की मूर्ति के पास ही अष्ट सिद्धियों की पूजा करें। ओम अणिम्ने नमः, ओम महिम्ने नमः, ओम गरिम्णे नमः, ओम लघिम्ने नमः, ओम प्राप्ते नमः, ओम प्राकाम्ये नमः, ओम ईशिताय नमः, ओम वशिताय नमः। इन मंत्रों के साथ अष्ट सिद्धियों की पूजा करें। इसके बाद अष्टलक्ष्मी का पूजन करें। अष्ट सिद्धियों की पूजा के बाद आप उपयुक्त यानी कि जैसा हमने विधि बताई इसी विधि से भगवती लक्ष्मी की मूर्ति के पास ही अष्टलक्ष्मियों की भी चावल, चंदन और पुष्प से पूजा करें। ओम आद्य लक्ष्मय नमः, ओम विद्या लक्ष्मय नमः, ओम सौभाग्य लक्ष्मय नमः, ओम अमृत लक्ष्मय नमः, ओम कमलाक्षय नमः, ओम सत्यलक्ष्मय नमः, ओम भोगलक्ष्मय नमः, ओम योग लक्ष्मय नमः। इस प्रकार से अष्टलक्ष्मियों की पूजा करने के बाद आप धूप समर्पित करें। इसके लिए मंत्र है वनस्पति रसोद्भूतो गंधाढ्यः सुमनोहरः अर्घ्येः सर्वदेवानां धूपोऽयं प्रतिगृहन्तां श्रीलक्ष्मी देव्यै धूपं समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है वृक्षों के रस से बनी हुई सुंदर मनोहर सुगंधित और सभी देवताओं के सूंघने के योग्य यह धूप आप ग्रहण करें। हे माँ भगवती श्री लक्ष्मी के लिए मैं धूप समर्पित कर रहा हूँ। इसके बाद दीप समर्पित करें। इसके लिए मंत्र है साज्यं वर्ती संयुक्तं च वहिंना योजितं मया दीपं गृहाण देवेशी त्रैलोक्यतिमिरापहं भक्त्यां दीपं प्रयच्छामि श्रीलक्ष्म्यै परात्पराय त्राहिमां निर्याद घोराद दीपोऽयं प्रतिगृहन्तां श्रीलक्ष्मी देवय दीपं समर्पयामि। इसका अर्थ है, हे देवेश्वरी, घी के सहित और बत्ती से मेरे द्वारा जलाया हुआ तीनों लोकों के अंधेरे को दूर करने वाला दीपक स्वीकार करें। मैं भक्ति पूर्वक परात्परा श्री लक्ष्मी देवी को दीपक प्रदान करता हूँ। इस दीपक को स्वीकार करें और घोर नरक से मेरी रक्षा करें। मैं भगवती को दीपक समर्पित करता हूँ। इसके बाद नैवेद्य समर्पित करें माँ को। शर्कराखंड खाद्यानि दधि क्षीर घृतानि च आहारो भक्ष्य भोज्यं च नैवेद्यं प्रतिगृहन्तां यथांशतः श्रीलक्ष्मी देव्यै नैवेद्यं समर्पयामि। ओम प्राणाय स्वाहा, ओम अपानाय स्वाहा, ओम समानाय स्वाहा, ओम उदानाय स्वाहा, ओम व्यानाय स्वाहा। इस मंत्र का अर्थ है शर्करा खंड यानी कि बताशा इत्यादि खाद्य पदार्थ, दही, दूध और घी जैसी खाने की वस्तुओं से युक्त भोजन आप ग्रहण करें। हे माता, यथा योग्य रूप भगवती श्री लक्ष्मी को मैं नैवेद्य समर्पित करता हूँ। प्राण के लिए, अपान के लिए, समाज के लिए, उदान के लिए और व्यान के लिए स्वीकार करें हे माता। इसके बाद आचमन समर्पण करें, जल समर्पण करें। ततः पानीयं समर्पयामि इति उत्तरापोषणम हस्त प्रक्षालनं समर्पयामि। मुख प्रक्षालनं करोद्वर्तनार्थे चंदनं समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है नैवेद्य के बाद मैं पीने और आचमन यानी कि उत्तरापोषण के लिए, हाथ धोने के लिए, मुख धोने के लिए, जल और हाथों में लगाने के लिए चंदन समर्पित करता हूँ। इसके बाद तांबुलम समर्पण करें, जो कि पान बोलते हैं आप नॉर्मल लैंग्वेज में। इसके लिए मंत्र है, इस मंत्र को पढ़ते हुए पान सुपारी माँ को समर्पित करें। पूगी फलं महादिव्यम नागवल्ली दलैर्युतं कर्पूरैला समायुक्तं तांबूलं प्रतिगृहन्तां श्रीलक्ष्मी देव्यै मुख सवार्थ मूंगी फलं युक्तं तांबूलं समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है पान के पत्तों से युक्त अत्यंत सुंदर सुपारी, कपूर और इलायची से प्रस्तुत तांबुल आप स्वीकार करें। भगवती श्री लक्ष्मी के मुख को सुगंधित करने के लिए सुपारी से युक्त तांबुल मैं माँ को समर्पित करता हूँ। इसके बाद नंबर आता है दक्षिणा का। जी हाँ, इसके लिए मंत्र है हिरण्य गर्भ गर्भस्थं हेम बीजम विभावसोह अनंत पुण्य फलदमतः शांति प्रयक्ष में श्री लक्ष्मी दिव्य सुवर्ण पुष्प दक्षिणां समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है असीम पुण्य प्रदान करने वाली स्वर्ण गर्भित चंपक पुष्प से मुझे शांति प्रदान करिए। भगवती श्री लक्ष्मी के लिए मैं स्वर्ण पुष्प रूपी दक्षिणा प्रदान करता हूँ। इसके बाद नंबर आता है प्रदक्षिणा का। अब लक्ष्मी की प्रदक्षिणा यानी कि बाएं से दाएं ओर की परिक्रमा के साथ आप जो हम मंत्र बता रहे हैं इन मंत्रों का उच्चारण करें। श्री लक्ष्मी जी को इसके साथ साथ फूल समर्पित करें। यानि यानि च पापानि जन्मांतर कृतानि च तानि तानि विनश्यन्ति प्रदक्षिणं पदे पदे अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं देवी तस्मात् करुण्य भावेन क्षमस्व परमेश्वरी। श्री लक्ष्मी देव्य प्रदक्षिणं समर्पयामि। इस मंत्र का अर्थ है पिछले जन्मों में जो भी पाप किए होते हैं वे सब प्रदक्षिणा करते समय एक एक पग पर क्रमशः नष्ट होते जाते हैं। हे देवी, मेरे लिए कोई अन्य शरण देने वाला नहीं है, तुम ही शरण दात्री हो। अतः हे परमेश्वरी, दया भाव से मुझे क्षमा करो। भगवती श्री लक्ष्मी को मैं प्रदक्षिणा समर्पित करता हूँ। इसके बाद वंदना सहित पुष्पांजलि करें। अब वंदना करें और जो मंत्र हम बता रहे हैं इस मंत्र का उच्चारण करते हुए श्री लक्ष्मी जी को पुष्प समर्पित करें। करकृतं वा कायजं कर्मजं वा श्रवणनयनजं वा मानसं वापराधं विदितमविदितं वा सर्वमेतत् क्षमस्व। जय जय करुणाब्धे श्री महालक्ष्मी त्राहि। श्री लक्ष्मी देव्य मंत्र पुष्पांजलि समर्पयामि। मंत्र का अर्थ है, हे दया सागर श्री लक्ष्मी, हाथों पैरों द्वारा किए हुए या शरीर या कर्म से उत्पन्न, कानों आंखों से उत्पन्न या मन के जो भी ज्ञात या अज्ञात मेरे अपराध हों, उन सबको आप क्षमा करें। आपकी जय हो, जय हो, मेरी रक्षा करें। भगवती श्री लक्ष्मी के लिए मैं मंत्र पुष्पांजलि समर्पित करता हूँ। इसके बाद साष्टांग प्रणाम करें। आप हम जो मंत्र बता रहे हैं अगला, इनका उच्चारण करते हुए श्री लक्ष्मी को साष्टांग प्रणाम, यानी कि प्रणाम जिसे आठ अंगों के साथ किया जाता है, करके नमस्कार करें। ओम भवानी त्वं महालक्ष्मी सर्वकाम प्रदायिनी सर्वप्रसन्ना संतुष्टा भव देवी नमोस्तुते। अनेन पूजनेन लक्ष्मी देवी प्रियताम नमो नमः। इस मंत्र का अर्थ है, हे भवानी, आप सभी कामनाओं को देने वाली महालक्ष्मी हैं। हे देवी, आप प्रसन्न और संतुष्ट हों, आपको मैं नमस्कार करता हूँ। इस पूजन से श्री लक्ष्मी देवी प्रसन्न हों, उन्हें बारंबार मैं नमस्कार करता हूँ। इसके बाद क्षमा प्रार्थना करें। क्षमा प्रार्थना के लिए हम आपको मंत्र बताते हैं। कभी भी पूजन के दौरान जो गलतियां हो जाती हैं, मंत्र उच्चारण में जो गलतियां हो जाती हैं, किसी भी प्रकार की ज्ञात अज्ञात भूल के लिए श्री लक्ष्मी जी से क्षमा प्रार्थना करनी चाहिए। लास्ट में आह्वाहनं न जानामि, विसर्जनं पूजा कर्म न जानामि, क्षमस्व परमेश्वरी, मंत्रहीनं क्रियाहीनं भक्तिहीनं सुरेश्वरी, मया यत् पूजितं देवी परिपूर्ण तदस्तु मे। अनेन यथा मिलितोपचार द्रव्यैः कृत पूजनेन श्री लक्ष्मी देवी प्रियताम श्री लक्ष्मी देव्यै अर्पणमस्तु। इस मंत्र का अर्थ है, न मैं आह्वान करना जानता हूँ, न विसर्जन करना जानता हूँ, पूजा कर्म भी मैं नहीं जानता हूँ। हे परमेश्वरी, मुझे क्षमा करो। मंत्र क्रिया और भक्ति से रहित जो कुछ पूजा मैंने की है, हे देवी, वह मेरी पूजा संपूर्ण हो। यथासंभव प्राप्त उपचार वस्तुओं से मैंने जो यह पूजन किया है, उससे भगवती श्री लक्ष्मी प्रसन्न हो। भगवती श्री लक्ष्मी को यह सब पूजन समर्पित करते हैं हम और दिल से माँ को नमस्कार करें। सबसे प्रधान होता है पूजा में भाव।
माँ आपसे गलती हो सकती है, जानकारी नहीं हो सकती है, लेकिन भाव में कमी होगी तो तो फिर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। इसलिए भावपूर्ण ढंग से पूर्ण निष्ठा और लग्न के साथ माता रानी की पूजा करें। आपसे श्लोक बोलने में गलतियां हो सकती हैं, लेकिन वो बड़ी बात नहीं है। आपका भाव कितना है उस पूजन के प्रति ये मायने रखता है। इसको ध्यान में रखते हुए माता रानी का पूजन करें। इस सब पूजन को करने के बाद आप अंत में माता रानी की आरती करें। आरती करने के बाद पूजा संपन्न हो जाती है। आप सदैव सुखी रहेंगे, खुश रहेंगे। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेना चाहूँगा अपने इस एपिसोड में। अगले एपिसोड में आप सभी से जुड़ूंगा एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।